जाई गुरू आज का अलचनागा टपी के मुर्ति ध्यान से श्री ठाकुर्जी के जीवनी से संग्रुईत चलिए अलचना करते हैं करता मा यानी जनानी मनमोहिन देवी स्री सतिस्चंद्र जोतर से पुछे करता मा जनानी मनमोहिन देवी स्री सतिस्चंद्र जोतर से पुछे तुम लोग अनुकुल के मुर्ति के ध्यान क्यों करते हो स्री सतिस्चंद्र दा बोले सिक्रुषन मुर्ति या आम्या सद्गुर्य मुर्ति का ध्यान करने से आपके लड़के का ही जेहरा जो उपस्तित होता है तो हम लोग क्या करेंगे करता मा बोली ऐसा जदी बस्तुता होता है तो करो कहने के ढंक से लगा कि मनमहिंते भी यह बात अनिच्छे के साथ बोली मध्यन में मन महिंत देवी के पूरव की तरव बने बड़े टीन घर में स्रीशी ठाकुर के साथ अने को भोजन करने बेठे स्रीशी ठाकुर बोले मा तुम मेरी धाली के पास मेट कर भोजन निवेदन कर दो न तुमारे निवेदन करने के बाद मैं प्रसाद खाऊंगा मा बोली मुझसे अभी नहीं होगा सिसि ठकुर बचों की तरह जीत करते हुए बोले नहीं मा निबूत तुम निवेदन नहीं करने पर मुझे अच्छा नहीं लगेगा तुम अच्छी तरह से भात को मिला कर निवेदन कर दो और थोड़ा खा कर प्रसाद बना दो ना मा मजबूरू होकर मन मोहिन देभी जीत की रख्या करने के लिए सिसि ठकुर के बगल में भोजन के समीप बेट कर उनकी इस्ट मुर्थि को यव भुजय शामगरी निवेदन करने ध्यान में बेठी ध्यान करते करते देखी की उनका पुतर ही इस्ट इस्टाल पर अदिश्टित होकर भोजय ग्रहन किया उस समय मनमण देवी बोली अब क्या तुमारा जुठा मुझे खाना पड़ेगा सिसि ठकुर बोले ओ मा ये कैसी बात कर रही हो मनमण देवी बोली मैंने देखा निवेदन करते समय मेरे इस्ट के जगह तुमी तो खाए सिसि ठकुर बोले ओ मा ये कैसी बात है ये समय उपस्तित सभी बिश्मीत होकर सिसि ठकुर की तरफ देखते रहे गे जैगरू